सवे भवंतु सुखिनः। बुद्ध जयंती पर विशेष तेरह। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। राबिया ने अपने अंदर उस आनंद को महसूस किया क्यों? क्योंकि उसके मन में इंसानियत, प्रेम, सद्भाव के अतिरिक्त कुछ नहीं था और इसीलिए उसने कुरान में लिखे उस वाक्य को काट दिया कि शैतान से नफरत करो। ईसा मसीह ने कहा, अपनी आँखों के पीछे का द्वार खटखटाओ, यानी कि अपने अंदर ध्यान करो, आनंद का द्वार खुल जाएगा। भारतीय दर्शन में तो अंतिम परिणाम परमानंद को ही माना गया है और गीता में भी अंदर ध्यान करने का वर्णन दिया हुआ है। गीता का भी यही संदेश है कि हम सुधर जाएँ तो हमें सुखों की अधिकता प्राप्त होगी और यदि कामना रहित सुधार करेंगे तो समस्त दुखों का अंत हो जाएगा। कहने का तात्पर्य यही है कि सभी धर्म सुधारकों ने हमें सुधरने के लिए निर्देश दिए और ध्यान करने के निर्देश दिए। बहुत से लोग व्यर्थ के विवादों में ही उलझे हुए हैं। जैसे कि कोई कहता है कि मेरा धर्म, मेरा गुरु ही सबसे महान है। लेकिन विचारणीय बात तो यह है कि क्या हम उस मार्गदर्शक की वाणी के अनुसार चलने का प्रयास करते हैं। भगवान बुद्ध ने इन सभी झंझटों से दूर रहते हुए समझाया कि केवल किसी का गुणगान करने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। तुम्हें स्वयं गुणवान बनना होगा। स्वयं की बुद्धि के प्रकाश से स्वयं को प्रकाशित करना होगा। धन्य हैं वह लोग जो अपने मार्गदाता की बातों को गंभीरता से लेते हैं और उनकी पालना करने के लिए सच्चे मन से प्रयास करते हैं। वास्तव में ऐसे लोग ही शुद्ध बुद्ध बनते हैं, अन्यथा शुद्धता के अभाव में जन्म मरण के चक्र दुख नरक में उलझे रहते हैं। लगातार एक चार।